हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 20 दिसंबर 2023 और the Hindu newspaper analysis में आपका स्वागत है। आज की जितने भी इम्पोर्टेंट न्यूज़ और एडिटोरियल होंगे वो इस वीडियो के थ्रू डिस्कस करेंगे। अगर आप इस newspaper की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं आपको मिलेगी Telegram पर, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा Parivartan IAS Academy Telegram पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट पेज के साथ। फर्स्ट पेज पर आज बहुत ही बेसिक बेसिक सी न्यूज़ आपको देखने को मिलेगी। हमने ये पढ़ा कि इस पार्लियामेंट के विंटर सेशन में बहुत सारे एमपीज को सस्पेंड कर दिया गया और सस्पेंड, सस्पेंशन अभी कंटिन्यू है। बहुत सारे और भी एमपीज को सस्पेंड किया गया है। आ, अभी केवल 139 में से 44 एमपी जो है वो लोअर हाउस में इंडिया ब्लॉक के अवेलेबल होंगे। इसके अलावा आ, इस चीज़ को लेकर ओपोजिशन लगातार ये बोल रहा है कि ये कहीं ना कहीं बुरी तरीके से डेमोक्रेसी का मर्डर है और हाउस जो है वो क्योंकि अगर आप ओपोजिशन एमपीज को सस्पेंड कर रहे हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आपने सेशन को अर्जेंट कर दिया, सेशन को एक तरीके से आपने समाप्त कर दिया है, सेशन ख़त्म नहीं हुआ है। अब इसके बाद होता क्या है, आ, इसके बाद ये होता है कि जो तीन क्रिमिनल बिल्स हैं उनके ऊपर थोड़ा डिस्कशन हुआ, हो सकता है कि उसके बारे में अभी और ज़्यादा डिस्कशन हो। आ, और इसके अलावा यहाँ पर कुछ ऐसी अगर हम बात करें कोई स्पेसिफिक डिस्कस नहीं हुआ, लेकिन जो क्रिमिनल लॉज है उनके ऊपर थोड़ा सा डिस्कशन इसको लेकर देखने को मिला। इसके अलावा वो पॉलिटिकल पार्टी जो आ, ना तो NDA के अंदर है ना इस इंडिया ब्लॉक के अंदर है, वो क्या कर रही है, वो डिफरेंटली एक तरीके से पार्टिसिपेट कर रही है। जब ज़रूरत हो तो वो सरकार के समर्थन में होती है, जब ज़रूरत ना हो तब वो आपको खासकर इलेक्शंस में आपको अपोजिट में आपको नज़र आएगी। कुछ पॉलिटिकल पार्टी बहुत न्यूट्रल रही है लेकिन काफ़ी हद तक गवर्नमेंट के फेवर में भी रही है, वो है बीजेडी, और जिसमें से एक जो पार्टी है वो है वाईएसआर कांग्रेस। बाकी छोटी छोटी पॉलिटिकल पार्टी है जिनकी स्ट्रेंथ थोड़ी कम है। इसके बाद आ, इसी पेज पे कुछ छोटी छोटी न्यूज़ और देखेंगे, जैसे आईपीएल ऑक्शंस हुआ, मिचेल स्टार्क अब तक की हाईएस्ट एक तरीके से इनको अमाउंट मिली है 24.75 केकेआर के लिए। ये इंपॉर्टेंट नहीं है UPSC के लिए, ये बेसिक सी डेटा है। इसके अलावा तमिलनाडु के मिनिस्टर कन्विक्टेड है, उनको एक तरीके ग्राफ्ट केस में उनको हटा एक तरीके से असेंबली से रेजिग्नेशन देना पड़ेगा और मिनिस्ट्री से भी रेजिग्नेशन जो है डेफिनेटली देना पड़ेगा अगर वो करंटली होल्ड कर रहे होंगे तो। आ, इसके अलावा एक और छोटी सी न्यूज़ है, हर साल जो इंडियन साइंस कांग्रेस होती है, हर साल जो जनवरी महीने में लगभग अगर हम बात करें 9-10 जनवरी के आसपास एक साइंस कांग्रेस होती है जिसमें भारत के प्राइम मिनिस्टर इनॉग्रेट करते हैं और देश भर के साइंटिस्ट, दुनिया भर के वो सेलेक्टेड से नोबल लॉरेट्स जो इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। इस बार ये होनी थी लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी जो पंजाब के अंदर है, उन्होंने अभी कैंसिल कर दिया उसको कि हम इसको होस्ट करने कर नहीं सकते। और इसको लेकर एक कंट्रोवर्सी हुई है कि ये ऐसा नहीं कि भाई सब कुछ चीज़ें डिसाइड से आप सडनली ऐसा बोलेंगे कि हम इसको होस्ट नहीं कर सकते, तो प्लानिंग नहीं होगी कि वो जनवरी में तो होनी पॉसिबल ही नहीं होती क्योंकि बहुत सारे गेस्ट को इन्वाइट किया जाता है। इसके अलावा आ, अगर हम बात करें कुछ और न्यूज़ के बारे में तो पेज नंबर टू पे भी मोस्टली पॉलिटिकल ही न्यूज़ आपको देखने को मिलेगी, कोई स्पेसिफिक न्यूज़ आपको देखने को यहाँ पर नहीं मिलेगी। नेक्स्ट पेज जो है वो कुछ छोटी छोटी न्यूज़, जैसे रिजर्वेशन एक ऐसा टॉपिक है जो काफ़ी ज़्यादा डिबेटेबल है और मैंने पिछले साल भी कहा था कि रिजर्वेशन को लेकर डायरेक्ट इनडायरेक्ट क्वेश्चन हो सकते हैं। रिजर्वेशन को लेकर मुझे लगता है कि एक ऐसा टॉपिक हो सकता है जो ओबीसी रिजर्वेशन को लेकर सवाल हो सकता है। मेजर कमेटीज़ क्या होती है, इसके अलावा कास्ट सेंसस को लेकर कुछ सवाल हो सकते हैं। रिजर्वेशन में आर्टिकल 15 और 16 का क्या रोल है, E W E W S reservation को लेकर क्वेश्चन हो सकते हैं, आ, या रिजर्वेशन के प्रोसेस में national commission of backward classes का क्या रोल रहता है, उसका एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है कि एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है कि नहीं है, उस तरह के क्वेश्चंस आपको देखने को मिल सकते हैं। आ, इसके अलावा कोई स्पेसिफिक नहीं है, जैसे कि फ्रंट पेज पे बताया था कि जो तीन क्रिमिनल लॉज हैं जिसमें भारतीय न्याय संहिता 2023, भारतीय नागरिक भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता और भारतीय साक्ष्य बिल, जो ये रिप्लेस करने वाले हैं इंडियन पिनल कोड को 1816 कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर 1898 और इंडियन एविडेंस एक्ट, उसको लेकर डिबेट बेसिकली हो रही है। लेकिन जब ओपोजिशन के एमपीज नहीं हो तो प्रॉपरली डिबेट और डिस्कशन जो है वो होने की पॉसिबिलिटी भी नहीं रहती, क्योंकि सत्ता पक्ष से हम ये उम्मीद नहीं करते कि आप एक तरीके से कोई ऐसे क्रिटिसिज्म वाले क्वेश्चन होंगे, क्लैरिफिकेशन वाले क्वेश्चन हो सकते हैं कि बताइए इसके बारे में आपका क्या विचार है। ओपोजिशन का होना ज़रूरी है ताकि एक तरीके से गवर्नमेंट को अकाउंटेबल बनाया जा सके, सवाल पूछे जाए उनसे कि आप बताइए कि एग्जैक्टली आप जो कर रहे हैं उसमें क्या कंसर्न्स है, क्या उसमें दिक्कतें हैं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर भी कोई स्पेसिफिक न्यूज़ नहीं है, वही जो डे टू डे एक्टिविटी चल रही है, उसके अलावा कोई स्पेसिफिक न्यूज़ आपको यहाँ पर नज़र नहीं आएगी। और अगर हम केवल एग्ज़ाम और ओरिएंटेड की बात करें तो एक पेज आएगा, पेज नंबर छः, जहाँ पर भारत और इजराइल के जो प्राइम मिनिस्टर है उन्होंने बातचीत करी और भारत के प्राइम मिनिस्टर ने जो कॉल करी है, सॉरी ये इजराइल की तरफ से कॉल थी और इजराइल के प्राइम मिनिस्टर ने भारत के प्राइम मिनिस्टर को क्लैरिफिकेशन दिया है। इसमें रेड सी के थ्रेट को लेकर काफ़ी डिस्कस हुआ। अभी हमने कुछ दिन पहले पढ़ा कि जो हाउती रेबल है, आ, ये वाला जो एरिया आता है इस एरिया में ये काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हो गए हैं। यमन एक डिस्टर्ब्ड कंट्री है, इसके जो रेबल्स ग्रुप है जिसको हाउती रेबल बोला जाता है उसको बैक करता है ईरान। अब ये क्या कर रहे हैं, इन्होंने कहा कि भाई हम तो हैं फिलिस्तीन के समर्थन में, हमास के समर्थन में, दुनिया से जो हो सके करिए, हम यहाँ पर से जितनी भी शिप्स जाएंगी उनको हम लोग टारगेट करेंगे। दुनिया का दुनिया का लगभग 15% के आसपास ट्रेड यहाँ से होता है, तो उसको लेकर भी डिस्कशन हुआ। यूएस ने एक अलायंस बनाया ताकि इसमें जो जितने भी कमर्शियल शिप्स जो एक तरीके से पेट्रोल एक तरीके से क्रॉस करेगी उनको पेट्रोल करना या उनको सिक्योरिटी प्रोवाइड करना, तो इसके बारे में हम पढ़ेंगे। लेकिन फ़िलहाल अगर हम बात करें भारत और इसराइल के प्राइम मिनिस्टर ने क्या इंपॉर्टेंट इश्यूज़ को लेकर बातचीत करी है, और बाब अल मंदाब जो एक स्ट्रेट है जो एक तरीके से इस इन दोनों को जो कनेक्ट कर रहा है गल्फ ऑफ अदन और रेड सी को, यहाँ पर अगर आपको देखने को मिलेगा बाब अल मंदाब करके, तो भाई इस स्ट्रेट में क्योंकि यहाँ पर डायरेक्टली यमन की प्रेजेंस आपको नज़र आएगी इन रेबल्स की, तो उसको कैसे काउंटर करना है उसके बारे में डिस्कस किया गया। और बहुत सारे और भी इश्यूज़ हैं क्योंकि इसराइल और फ़िलिस्तीन या इसराइल और हमास के बीच में जो वॉर है गाज़ा में काफ़ी ज़्यादा इंटेंस है और उसको लेकर भी यहाँ पर डिस्कशन किया गया। भारत ने क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें और डिस्कस करी उसके बारे में बात करेंगे। अगर हम इस न्यूज़ को डिटेल में देखेंगे तो यहाँ का ये पूरा का पूरा पोर्शन अगेन इसी चीज़ को लेकर डिस्कस है कि हाउती रेबल्स को कैसे हम लोग काउंटर कर सकते हैं या कैसे उसके बारे में एक सिक्योरिटी थ्रेट जो है उसको लेकर डिस्कस किया गया। अभी यूनाइटेड स्टेट का जो DEFENCE मिनिस्ट्री है या इनका जो डिपार्टमेंट है पेंटागन, इन्होंने अनाउंस किया कि भाई एक इंटरनेशनल मिशन होगा जो काउंटर करेगा कि जो भी इजराइल बाउंड इंटरनेशनल ट्रैफिक है उस पर जो अटैक हो रहे हैं उसको लेकर भारत के प्राइम मिनिस्टर और इजराइल के प्राइम मिनिस्टर ने इसको लेकर इजराइल और हमास कन्फ्लिक्ट को लेकर डिस्कस किया, सेफ्टी ऑफ मैरीटाइम ट्रैफिक को लेकर डिस्कस किया। और डेफिनेटली ये शेयर्ड कंसर्न है कि भाई हमारे लिए भी इम्पोर्टेंट है। जैसे हाउती रेबल ने एक वीडियो रिलीज़ किया था, जो पहला शिप था वो इंडिया बाउंड था, इंश्योर करना कि इस रीजन में पीस एंड स्टेबिलिटी हो, कंटिन्यूली एक तरीके से एक असिस्टेंट प्रोवाइड की जाए इस रीजन में जो भी अफेक्टेड हो रही है। इसके बाद टेलीफोनिक कन्वर कन्वर्सेशन के अंदर दोनों प्राइम मिनिस्टर ने लगातार हम देख रहे हैं कि अक्टूबर के बाद से भारत के प्राइम मिनिस्टर और जो हमारे फॉरेन मिनिस्टर हैं अलग अलग कंट्रीज़ के फॉरेन और फॉरेन मिनिस्टर और प्राइम मिनिस्टर से लगातार बातचीत कर रहे हैं। और अब बाब अल मंदाब स्ट्रेट में जो सिचुएशन है वो शिपिंग कंपनीज़ के लिए भी एक बड़े एक तरीके से चैलेंज, और बहुत सारी शिपिंग कंपनी रिस्क नहीं लेना चाहती, वो नहीं चाहती कि भाई उनका कंटेनर जो इस तरीके से अटैक किया जाए, तो बहुत सारी कंपनीज ने अपने ऑपरेशंस को यहाँ पर बंद कर दिया है। इसके अलावा आ, ये इंटरनेशनल चैलेंज है। इसी कॉन्टेक्स्ट में आ, हमने पढ़ा कि यूनाइटेड स्टेट ने एक ऑपरेशन प्रॉस्पेरिटी गार्जियन करके लॉन्च किया है और इसके बारे में हम फॉरेन फॉरेन वाला जो पेज वहाँ पर भी पढ़ेंगे। यूएस सेक्रेटरी जो ऑफ DEFENCE है लॉयड ऑस्टिन, उन्होंने कहा कि हम ये ऑपरेशन जो लॉन्च कर रहे हैं इसके अंदर UK, Bahrain, Canada, France, Italy, Netherland, Norway, Spain, Seychelles होंगे। और यूनाइटेड स्टेट से भी बोला गया है, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल से बोला गया है कि भाई आप हाउती रेबल के अगेंस्ट जो है वो टारगेट करिए। हालांकि जब ये रेजोल्यूशन लेकर आया जाएगा यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में तो शायद पास ना हो, क्योंकि रशिया इसको वीटो कर सकता है। जैसे हमने देखा कि एक रेजोल्यूशन पास कर दिया गया था ओवरऑल, लेकिन उस पर यूएस ने वीटो कर दिया था जो इसराइल के अगेंस्ट था। ठीक है, तो इस तरह की चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। इसके बाद एडिटोरियल पार्ट के बारे में डिस्कस करते हैं। दो छोटे छोटे आर्टिकल है। एक तो इनकमिंग कॉल करके जो आर्टिकल दिया गया है, यह article basically telecommunication bill two two thousand twenty three के बारे में है। और दूसरा आर्टिकल है कि क्या साउथ इंडिया में खासकर तमिलनाडु एक तरीके से फ्लड को मेंटेन करने में सक्सेसफुल नहीं है, या एक तरीके से डिज़ास्टर मैनेजमेंट एक बड़ा चैलेंज बन रहा है, ये इसको लेकर एक एनालिसिस किया गया है। सबसे पहले बात करेंगे इनकमिंग कॉल करके जो टाइटल दिया गया है कि रेगुलेशन से पहले जब भी हम रेगुलेशन के बारे में बात करते हैं किसी भी चीज़ को, इन चीज़ों का भी ध्यान रखना चाहिए कि जो प्राइवेसी को लेकर डिबेट है वो जेन्युइन डिबेट है। यानी हम सब ये चाहते हैं कि हर एक चीज़ का एक प्रॉपर रूल एंड रेगुलेशंस हो, लेकिन रूल्स एंड रेगुलेशन में जो प्राइवेसी जो as per Supreme Court judgment, as per एक तरीके से कमेटी कह सकते हैं, और उन सब में ये डिसीजन लिया गया था कि under article 21 right to privacy एक फंडामेंटल राइट है, तो इस प्रोसेस को सिंप्लीफाई करना ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी और प्राइवेसी कंसर्न को भी ध्यान रखना। ठीक है, टेलीकम्युनिकेशन बिल 2023 यूनियन गवर्नमेंट का एक लॉन्ग स्टैंडिंग डिमांड था कि जितने भी वायरलेस नेटवर्क्स हैं, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर है, उनको कंसोलिडेट किया जाए और 46 पेज का एक स्टेज एक तरीके से स्टेटस इसमें रिलीज़ किया गया, इसमें एग्जिस्टिंग रेगुलेटरी स्ट्रक्चर को कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा। इसमें मेन चीज़ें क्या करी गई है, एक तो ब्यूरोक्रेटिक प्रोसीजर प्रोसीजर जो है, जो लाइसेंस को अप्लाई करते हैं या टेलीकॉम ऑपरेटर के लिए परमिट लेते हैं, उसको सिंप्लीफाई कर दिया गया है। दूसरा, लाइसेंसिंग प्रोसेस जो अब डिजिटाइज्ड होगा और टेलीकॉम ऑपरेटर जो है उनको एक जो नया तरीका है डील करने का, नॉन कंप्लाइंस होगा लाइसेंस टर्म्स के अंदर। इसके अलावा इसको डिस्ट्रिक्ट और स्टेट लेवल अथॉरिटीज़ के द्वारा परमिशंस और डिस्प्यूट रेजोल्यूशंस की अगर हम बात करते हैं वहाँ पर भी एक्सेस मिलेगी और इनको आ, अपने इक्विपमेंट सेटअप करने में ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क जो पब्लिक और प्राइवेट प्रॉपर्टीज़ होंगी उनको एक्सेस करने में हेल्प मिलेगी। इस बिल का जो मेन अगर हम बात करें, ये सैटेलाइट इंटरनेट इंडस्ट्री के लिए बहुत ज़्यादा रिलेवेंट होगा और जो बहुत पुरानी एक डिमांड रही है कि कैसे हम इंटरनेट कनेक्टिविटी को, नेट कनेक्टिविटी को रिमोट एरियाज़ के अंदर, जैसे हिलीज एरिया है, आ, इसके अलावा डेजर्ट्स एरिया है, बहुत ही आ, कम संख्या में लोग जहाँ पर रहते हैं, छोटे छोटे गांव हैं, उनमें कैसे हम पहुँचा सकते हैं, ये प्रायोरिटी होगी। और इसके लिए आ, अलग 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 कंट्रीज़ में किस तरह के बिल्स इंट्रोड्यूस किया गया उनको भी एनालिसिस किया गया। ये बिल डेफिनेटली एक वेलकम स्टेप है इंडस्ट्रियल बॉडीज़ की तरफ से भी कि भाई इसके थ्रू एक रेगुलेटरी लैंडस्केप होगा और ईज ऑफ डूइंग बिजनेस जो उसको भी ईजी करेगा ये, और ये मच नीडेड रेगुलेटरी है, रेगुलेटरी स्टेबिलिटी के लिए काम करेगा, एक ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट करेगा जो नेक्स्ट फेज़ में टेलीकॉम इंडस्ट्रीज़ को एक्सपेंड करने का काम करेगा। देश की आधी आबादी जो है वो कनेक्टेड है एक तरीके से दुनिया से, या इंटरनेट की एक्सेस धीरे धीरे भारत में बढ़ी है। और इस चीज़ को लेकर भले ही आप उसके पक्ष में हो या अगेंस्ट हो, जियो ने जो रेवोल्यूशन लेकर आया वो एक तरीके से सिग्निफिकेंट रेवोल्यूशन है, क्योंकि उन्होंने फ्री, चाहे बिजनेस माइंड ही क्यों ना हो, लेकिन उन्होंने सब कंपनी को फोर्स किया कि भाई प्राइसेस को कम करें। हालांकि अब दिक्कत ये है कि प्राइसेस धीरे धीरे बढ़ रहे हैं, जो पर मंथ या दो महीने का या तीन महीने का जो रिचार्ज होता है, लेकिन उन्होंने स्टार्ट ज़रूर करी है। इसके अलावा कैसे दुनिया से कनेक्टेड रहना है इसको लेकर डेफिनेटली ये बिल हेल्प करेगा। और लेकिन अभी इश्यूज़ क्या है, इश्यूज़ है एक तो डेफिनेशंस क्या होगी जो इस रेंज ऑफ सर्विसेज के अंदर, क्योंकि बहुत लंबा चौड़ा ये डेफिनेशंस का पार्ट है। स्टेट अथॉरिटीज़ के सामने कंसर्न ये होगा कि प्राइवेसी और सर्विलेंस दो ऐसे टॉपिक है जो बहुत ज़्यादा डिबेटेबल होते हैं, इसको कैसे डील करेंगे। और ये केवल एकेडमिक कंसिडरेशन की बात नहीं है, हमें अंडरस्टैंड करना पड़ेगा कि जो एलिगेशन लगते हैं स्टेट स्पॉन्सर्ड स्नूपिंग को लेकर या जासूसी को लेकर, उसको लेकर आप कैसे काउंटर करेंगे। इसके लिए ज़रूरी है कि एक एडिशनल चीज़ें होनी चाहिए जो प्राइवेसी के साथ कॉम्प्रोमाइज़ ना करें। और ये सर्विलेंस रिफॉर्म और इंटरनेट शटडाउन जो मैसिव इम्प्लीकेशन देखने को मिलते हैं, बहुत बार हम देखते हैं कि इंटरनेट को शटडाउन कर दिया जाता है, हल्की सी भी वॉयलेंट प्रोटेस्ट हुई तो कंप्लीट स्टेट का इंटरनेट शटडाउन कर दिया जाता है। इस तरह की चीज़ें ना हो, इनको अवॉइड किया जा सके, उसको लेकर क्या इश्यूज़ होंगे। इसके अलावा और भी बहुत सारे इश्यूज़ हैं जिनमें अगर हम बात करें कि पब्लिक क्या सोचती है, वो कंसल्टेशन प्रॉपर हो इसके बारे में। इसके इसके बाद इंडस्ट्री बॉडी, अलग अलग जो ग्रुप्स है उनके साथ क्या ओपिनियन है। ओपोजिशन पॉलिटिकल पार्टी जो आजकल सस्पेंडेड सी नज़र आ रही है हाउस के अंदर, उनका ओपिनियन भी इम्पोर्टेंट है। और गवर्नमेंट को ये इंश्योर करना चाहिए कि जब आप रूल बना रहे हैं तो भाई उसको के अंदर बहुत ज़्यादा कंसल्टेशन करिए, बातचीत करिए लोगों के साथ, ट्रांसपेरेंसी लेकर आइए। और ये और इम्पोर्टेंट हो जाता है कि आप जब इस तरह के लॉज के बारे में बात करते हैं तो डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशंस को बताना चाहिए कि क्या इम्पैक्ट पड़ेंगे, क्या इसके फ्यूचर इम्प्लीकेशंस होने वाले हैं। टेली कम्युनिकेशन लैंडस्केप के अंदर जब से टेलीग्राफ एक्ट आया है ये ड्रामेटिकली है, बहुत सालों के बाद नाइनटीन सेंचुरी के बाद ये पास हो रहा है, तो ये लैंडमार्क डिसीजन तो है सरकार का, लेकिन रेगुलेशन और लॉ मेकिंग में ये इंश्योर करना कि जिस तरीके से दुनिया में इंटरनेट या टेलीकम्युनिकेशन को डील या रेगुलेट किया जाता है उसी तरीके के जो इश्यूज़ है उनको भी एड्रेस किया जाए। और डिजिटल एक्सप्लोजन्स की अगर हम बात करते हैं, आज के टाइम पे ये डिजिटल क्रांति का, रेवोल्यूशन का फेज़ है, आप उसको आ, कैसे डील करेंगे, क्योंकि जब रेवोल्यूशन होती है तो उसके कुछ ना कुछ चैलेंजेस भी होते हैं, उन चैलेंजेस को कैसे डील करेंगे, जिसमें मेजर चैलेंज आता है प्राइवेसी को लेकर, ये एक बड़ा कंसर्न है। इसके बाद सेकंड आर्टिकल है ट्रिबुलेंस इन साउथ करके जो टाइटल दिया गया है कि भारत को ये इंश्योर करना पड़ेगा कि हमारी एजेंसीज़ के बीच में एक बेटर कोऑर्डिनेशन हो, खासकर डिज़ास्टर के टाइम पे। दिसंबर महीने में हमने देखा कि आ, अभी चेन्नई के अंदर, तमिलनाडु के अंदर बहुत ज़्यादा ट्रिबुलेंस आए। जनरली दिसंबर में एक और बड़ी प्रॉब्लम आती है तमिलनाडु के साथ, वो आती है किस तरह प्रॉब्लम कि बारिश ज़रूर होती है, वो प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन बारिश जब एक लिमिट से ज़्यादा होती है तो पानी स्टे करता है और वो फ्लड का एक एग्जाम्पल बनता है, जैसा अभी हम पढ़ेंगे थोड़ी देर बाद। इसमें बताया गया कि जैसे नॉर्थ पार्ट ऑफ स्टेट के अंदर अगर हम बात करते हैं, चेन्नई और उसके नेबरिंग डिस्ट्रिक्ट में, वो रिकवर कर ही रही थी कि भाई साइक्लोन मिचोंग आया है, उन्होंने फ्लड आई चेन्नई के अंदर। अब सदर्न पार्ट जो है राज्य के, जिसमें थुटिकुड़ी, तिरुनेलवेली, तेनकाशी, कन्याकुमारी डिस्ट्रिक्ट जो है, ये एक्सट्रीमली हैवी रेनफॉल से कहीं ना कहीं बैटल लड़ रही है, लड़ाई लड़ रही है और कई जगह पर हैवी रेनफॉल हुई है। बाढ़ क्या है, फ्लड सिंपली क्या होता है, जब पानी एक लिमिट से ज़्यादा ज़मीन पर गिरेगा और शहरों के अंदर क्या है कि जो फ्लोर होता है, ज़मीन को बिल्कुल कंक्रीट से ढक दिया गया है तो इन्फिल्ट्रेशन नहीं होता ज़मीन के अंदर। गांव में आपको कम बाढ़ मिलेगी एज़ कंपेयर टू अर्बन एरिया। अर्बन एरिया में हल्की सी भी अगर बारिश होती है तो पानी स्टोर होना शुरू हो जाता है। रीज़न क्या होता है कि इन्फिल्ट्रेशन नहीं होता, ज़मीन में पानी नहीं जाता। इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पर क्यालपट्टिनम है, थुटीकोड़ी, उसके अंदर एक 95 सेंटीमीटर की रिकॉर्ड बारिश होगी। तो ये एक सिस्टम को बताता है क्या हमारा सिस्टम फेल हो रहा है। और तमिलनाडु में इन दिनों बारिश इसलिए भी होती है क्योंकि नॉर्थ ईस्ट मानसून का ये इम्पैक्ट होता है। जनरली देश के अंदर जो बारिश होती है जून से सितंबर के बीच में वो साउथ वेस्ट होती है, लेकिन तमिलनाडु वाली बेल्ट में एंड में दिसंबर एंड में या जनवरी के अंदर बेसिकली बारिश होती है नॉर्थ ईस्ट मानसून की वजह से। ठीक है, भारत के अब नॉर्थर्न पार्ट जो है जिसमें पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, यूपी, उत्तराखंड, इसमें बारिश अब जो होगी आने वाले टाइम में वो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की वजह से होगी। तो इसकी वजह से अगर हम बात करें तो बहुत सारे लोग जो है वो बैडली अफेक्टेड हुए हैं। तमिलनाडु के आ, जो चीफ मिनिस्टर्स हैं उन्होंने भारत के DEFENCE मिनिस्टर को बातचीत करी है और उनके साथ सिचुएशन को डिस्कस किया गया। इवन गवर्नर ने भी डिस्कस किया है, ट्रेन्स को कैंसिल किया गया क्योंकि इसकी वजह से road, rail lines, canals, tanks, electric pole और बहुत सारे हाउसेज वो बुरी तरीके से डैमेज हुए हैं। आ, इसके अलावा अब सवाल उठता है कि जब हम ये सारी चीज़ें बात कर रहे हैं या एक डिज़ास्टर के बारे में डिस्कस कर रहे हैं तो क्या हमने एक तरीके से फोरकास्ट नहीं किया था, क्या प्रॉपरली हमारी तैयारी नहीं थी? तो इसको लेकर सवाल है। मीटरोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने क्या एक इंडिकेशन नहीं दिया था, ये एक बड़ा सवाल है। और जब इतनी एक्सट्रीमली रेनफॉल हो जाती है तो क्या उससे पहले स्टेट बिल्कुल फेल कर जाता है? और क्या स्टेट के या स्टेट और सेंटर के डिपार्टमेंट के बीच में प्रॉपर कोई कम्युनिकेशन नहीं था, प्रॉपर कोई कोऑर्डिनेशन नहीं था? ये एक बड़ा सवाल है। तो साइंटिफिक कम्युनिटी डेफिनेटली वो फोरकास्टिंग के लिए काम करती है। मोर इम्पोर्टेंट क्या है, अगर आप कंक्लूजन वे में जाएंगे कि भाई हमें कोऑर्डिनेशन करना पड़ेगा हर एक डिपार्टमेंट में, हर एक एक तरीके से एजेंसी में। जैसे मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट और रेलवे में उन्होंने तुरंत अपनी ट्रेन्स को कैंसिल कर दिया गया जहाँ पर फ्लडेड एरियाज है। तो ये चीज़ों को अगर हमें प्रॉपरली मैनेजमेंट करना है, अरेंजमेंट्स करना है इस एक एनवायरनमेंट को, तो भाई हमें एक कोऑर्डिनेशन बढ़ाना पड़ेगा ताकि इस तरह के नेगेटिव इफ़ेक्ट को हम लोग मिटिगेट कर पाएँ, रिड्यूस कर पाएँ, उसकी इंटेंसिटी को जो है वो कम कर पाएँ। तो एजेंसीज़ के बीच में कोऑर्डिनेशन होना ये मस्ट है आज के टाइम पे। और इसलिए कहा जाता है कि जब आप कोऑर्डिनेशन से काम करते हैं तो उसके इम्पैक्ट को काफ़ी हद तक मिनिमाइज़ कर देते हैं, काफ़ी हद तक एक तरीके से रिड्यूस कर देते हैं।
इसके बाद टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट वाला टॉपिक है। आ, ये टॉपिक काफ़ी ज़्यादा हाईलाइटेड रहा है पिछले कुछ दिनों में। धारावी दुनिया की सबसे बड़ी स्लम एरिया जहाँ पर कई लोग रहते हैं, नंबर ऑफ पीपल की जो स्ट्रेंथ की बात करें दुनिया की सबसे बड़ी स्लम एरिया है मुंबई के अंदर। और इसको लेकर डिबेट क्या है, ये डिबेट है धारावी रीवैम्प इन टर्मोइल करके टाइटल दिया गया है कि क्या धारावी का जो रीडेवलपमेंट का प्लान है इसमें दिक्कत क्या है। दिक्कत ये है कि अब इसका लोग विरोध कर रहे हैं। पहले तो ये समझते हैं कि भाई ये प्रोजेक्ट का मतलब क्या है। धारावी रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट जो है वो आ, एक तरीके से एशिया की सबसे बड़ी स्लम उसको रीबिल्ड करने का एक इनिशिएटिव है, लेकिन इसको लेकर एक कंट्रोवर्सी और पॉलिटिकल क्लैशेस देखने को मिलता है। एलिगेशन ये लग रहे हैं क्योंकि इसमें इस प्रोजेक्ट का जो एक तरीके से ठेका मिला या टेंडर मिला या बिडिंग मिली वो मिली है अडानी ग्रुप को। ओपोजिशन पॉलिटिकल पार्टी एलिगेशन लगा रहे हैं कि उनको फेवरेटिज्म किया गया है, आ, उनको एक तरीके से कह सकते हैं कि भाई उनको मदद करी गई है। और उन्होंने कहा कि इसमें इरेगुलेटरीज बहुत ज़्यादा इस प्रोसेस के अंदर बहुत सारे कंसर्न रेज करे ट्रांसपेरेंसी को लेकर। तो इसको थोड़ा पढ़ते हैं एग्जैक्टली है क्या। तो धारावी रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट है जिसके अंदर एशिया की लार्जेस्ट स्लम धारावी को जो मुंबई के अंदर है, जो पिछले दो दशकों से काफ़ी ज़्यादा डिबेट है, राइट। तो उसमें उसको रीडेवलपमेंट करना सीधा सी बात है और बहुत सारे अटैम्प्ट भी हुए हैं, बहुत सारे बिडर्स को ढूंढने की कोशिश करेगी कि भाई आप करिए इसमें डेवलपमेंट। तो अडानी ग्रुप से पहले कोई ऐसा बिडर्स नहीं हुआ। उन्होंने कहा कि नवंबर लास्ट ईयर में अडानी ग्रुप को बिडिंग दी गई। इसी चीज़ को लेकर जो ओपोजिशन है वो ये बोलता है कि भाई एक तो टेंडर प्रोसेस को इन्होंने चेंज कर दिया और एक फेवरेटिज्म का एलिगेशन है कि एक तरीके से इन्होंने इसका पक्षपात लेना शुरू किया है। आ, ये जो एलिगेशंस है वो ये बताते हैं कि इरेगुलरिटी जो है Dharavi real estate transferable development rights में करी गई उसके क्लोजेज के थ्रू, और रियल एस्टेट के अंदर अगर हम बात करिए डील देने के लिए कुछ चेंजेस करेंगे। अब इस चीज़ को लेकर बीजेपी और अडानी ग्रुप ने क्या कहा, उन्होंने कहा कि टेंडर कंडीशन जो है फाइनलाइज करी गई थी प्रीवियस गवर्नमेंट के टेन्योर में और उसमें कोई चेंज नहीं किया गया, किसी को फेवरेटिज्म नहीं दिया गया है। गवर्नमेंट का एम है कि ये जो रिहेबिलेशन और रीडेवलपमेंट प्रोसेस है वो सात साल में कंप्लीट हो जाए, लेकिन ये सात साल में कंप्लीट नहीं होगा। इसको लेकर जो बिडर्स ने कहा कि भाई दस से बारह साल मिनिमम चाहिए इसको डेवलपमेंट करने में। आ, देखो एशिया की सबसे बड़ी स्लम है धारावी, लेकिन भले ही आप उसमें एलिगेशन लगाए ना लगाए वो उसको लेकर डिबेट हो सकती है, बट इसको रीडेवलपमेंट होना चाहिए क्योंकि रीडेवलपमेंट से बहुत सारी चीज़ें होंगी जैसे एजुकेशन, हेल्थ, बेसिक सैनिटेशंस में एक्सेस मिलना, ये चीज़ें शामिल होनी चाहिए। दूसरा अगर हम बात करें, आ, हर एक व्यक्ति के लिए रिस्पॉन्सिबल है गवर्नमेंट कि उनको प्रॉपर सिक्योरिटी प्रोवाइड करे अलग अलग लेवल पर, तो उसमें ये भी एक इम्पोर्टेंट पार्ट आता है। इसके बाद यूनाइटेड स्टेट ने जो लॉन्च किया मल्टीनेशनल प्रोटेक्ट, एक, एक तरीके से मल्टीनेशनल तरीके से प्रोटेक्ट करना रेड सी को हाउती रेबल से, इसके बारे में पढ़ते हैं एग्जैक्टली क्या चल रहा है इनके दिमाग में। देखो हमने ये पढ़ा, पहले भी पढ़ा, फिर रिपीट कर रहे हैं कि इस टाइम पे रेड सी के आसपास के एरिया में हाउथी रेबल ये लगातार अटैक कर रहे हैं शिप्स पर, खासकर कमर्शियल शिप्स पर। उनका ये मानना है कि भाई इसराइल में हम ट्रेड नहीं होने देंगे। अब यूनाइटेड स्टेट ने एक मल्टीनेशनल पुश किया है, कोशिश करी है कि रेड सी को कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं। हाउथी रेबल ने सीधा कहा कि आप चाहे दुनिया के सारे देश इकट्ठे हो जाएं इसराइल के फेवर में, हम नहीं रुकेंगे। और उन्होंने क्लियर कट वार्निंग करी है कि आप कितना भी ऐसे एफर्ट्स करते रहिए, हम रुकने वाले नहीं है। यूएस ने फिर प्रॉमिस किया कि हम, क्योंकि इसराइल हमारा एक इम्पॉर्टेंट पार्टनर है, क्रिटिकल म्यूनिशन, टेक्निकल व्हीकल्स और एयर DEFENCE सिस्टम हम प्रोवाइड करते रहेंगे। ये पढ़ेंगे, थोड़ा इंटरेस्टिंग सी ये न्यूज़ है। यूनाइटेड स्टेट के DEFENCE सेक्रेटरी जो है लॉयड ऑस्टिन, उन्होंने कहा कि भाई हम एक मल्टीनेशनल ऑपरेशन बनाए करेंगे जिसमें रेड सी के अंदर जो यमन के अंदर ईरान अलाइंड हाउती या बैक किए जाते हैं हाउती, उसको हम कैसे काउंटर करना है मिसाइल और ड्रोन्स को, उसके बारे में डिस्कशन हुआ। UK, Bahrain, Canada, France, Italy, Netherland, Norway, Seychelles, Spain, कई सारी कंट्रीज में पार्टिसिपेट हुई। गल्फ ऑफ अदन और रेड सी के बीच में जो बाला अलमंदाब एक स्ट्रेट है, वहाँ पर कैसे डिस्कस किया जाए। इसके रिस्पॉन्स में हाउती रेबल ने कहा कि भाई अमेरिका दुनिया की सारी ताकत लगा ले, हमारे मिलिट्री ऑपरेशन नहीं रुकेंगे और हमें इसके लिए कोई भी सेक्रीफाइस करना पड़े। एक बार फिर एक और स्टेटमेंट आती है कि भाई यूएस ने एक कोलेशन बनाया है, वो इजराइल को और ज़्यादा प्रोटेक्ट करना चाहता है, इस एरिया को मिलिट्राइजेशन करना चाहता है। इसके अलावा उन्होंने बताया कि आप कन्फ्लिक्ट को कितना भी एक तरीके से एक्सपेंड कर लीजिए, हमारे ऑपरेशन नहीं रुकेंगे। ठीक है, अब यूएस की तरफ से कहा गया कि हम एक इंटरनेशनल चैलेंज को फेस कर रहे हैं और इसके लिए कलेक्टिव जो एक्शंस होने चाहिए और इसके लिए ऑपरेशन प्रॉस्पेरिटी गार्जियन लॉन्च किया जा रहा है। दुनिया के 40 मिनिस्टर्स के साथ उन्होंने बातचीत करी और हाउती एक्शंस का जो इम्पैक्ट उसको रिड्यूस करने के बारे में डिस्कस किया गया। एक स्ट्रेटजिक वाटरवेज को सेफ और सिक्योर बनाने के लिए काम करेंगे, इस तरह की चीज़ें डिस्कस करेगी। और एंड में इन्होंने बताया कि इसराइल तो हमारा इंपॉर्टेंट पार्टनर है, तो इसराइल को चाहे वो क्रिटिकल म्यूनिशन चाहिए हो, टेक्टिकल व्हीकल चाहिए हो, एयर DEFENCE सिस्टम चाहिए हो, हम वो सारी चीज़ें प्रोवाइड कराएंगे। इसके बाद अगर हम बात करें कुछ और इम्पोर्टेंट चीज़ों के बारे में जो इस पेज पे आपको नए के बराबर मिलेगी। नेक्स्ट पेज पे एक स्टोरी कवर करी गई है कि बताइए ये हाउती रेबल किस तरीके से अटैक कर रहे हैं। नाइन्टीज़ के आसपास हाउती रेबल जो है उनकी प्रेजेंस कम थी, उनके पास वेपन और मिसाइल सिस्टम जो ज़्यादा अपग्रेड नहीं था। आज के टाइम पे 1000 किलोमीटर तक की रेंज की इनके पास मिसाइल है, तो ये बड़ा चैलेंज है, इतना आसान है नहीं। इसके अलावा रोहिंग्या, ये एथनिक ग्रुप काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहा है। रोहिंग्या अगर हम बात करें, ओरिजिनली ये म्यांमार के रखाइन प्रोविंस से है, लेकिन म्यांमार में सरकार चाहे मिलिट्री की हो चाहे फिर एक डेमोक्रेटिक हो, इस प्रोविंस के अंदर, रखाइन प्रोविंस के अंदर आ, इनको नहीं रखा जाता, ये नहीं चाहते कि भाई यहाँ रहे। तो अब इनको डिस्प्लेस होकर कहाँ जाना पड़ता है, कई सारे लोग बांग्लादेश में रहते हैं, भारत में भी बड़ी संख्या में, जिसमें वेस्ट बंगाल है, दिल्ली है, हरियाणा का मेवात वाला रीजन है, यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे, और कुछ लोग साउथ इंडिया के अंदर है। इसके अलावा अब हो क्या रहा है, अब ये क्या कर रहे हैं, इनको और ज़्यादा डिस्प्लेस किया गया, तो ये चाहते हैं कि भाई हमें इंडोनेशिया, मलेशिया इस तरह की कंट्री में जगह मिले, लेकिन इनको लेकर इंडोनेशिया के जो लोग हैं, इंडोनेशिया दुनिया की सबसे ज़्यादा मुस्लिम पॉपुलेशन वाली कंट्री है, आ, उन्होंने कहा कि नहीं, हम अलाउ नहीं करेंगे। यहाँ के लोकल लोग काफ़ी प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि हम इसको लेकर बिल्कुल भी एक्सेप्ट नहीं करेंगे। तो काफ़ी क्रिटिसिज्म है, काफ़ी एक ऐसा टॉपिक है जो बहुत ज़्यादा डिबेटेबल रहा है। इसके अलावा बिजनेस सेक्शन में, इकोनॉमी में एक पेज है कि एक कंसर्न जो यूनाइटेड स्टेट का जिन्होंने उन्होंने डब्ल्यू टी ओ के अंदर भी रेज किया है। बेसिकली भारत ने जितने भी इंपोर्ट होंगे, पीसी हो या फिर लैपटॉप हो या टेबलेट्स हो, उनको लेकर एक प्रोसीजर बनाया है। और इसमें प्रोसीजर में क्या बताया गया कि इंडिया का एक, एक तरीके से लाइसेंस आपको लेना पड़ेगा जब भी आप ये सारी चीज़ें इंडिया के अंदर इंपोर्ट करेंगे। यूएस ने इसको लेकर सवाल पूछा कि भाई आपकी क्या इंटेंशन, आप ऐसा क्यों करना चाहते हैं, या आपका जो इंपोर्ट मॉनिटरिंग सिस्टम है इसको लेकर कंसर्न क्या। भारत ने कहा कि हम आ, अगले एक साल तक लगभग ये रहेगा और 30 सितंबर 2024 तक हमारा टारगेट ये है कि हम लोग जब भी इस तरह की चीज़ों को अलाउड कर रहे हैं, खासकर इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स में, तो एक ऑथराइजेशन अप्लाई होगा। इसका सीधा सीधा मतलब ये होता है क्योंकि भारत के अंदर 7 से 8 बिलियन डॉलर के लैपटॉप, टेबलेट और पीसी ये आते हैं चाइना से, तो हमारा सिक्योरिटी कंसर्न है उसको लेकर हम लोग लाइसेंस प्रोसेस को लिंक कर रहे हैं। यूएस कंसर्न इसलिए क्योंकि भाई यूएस की भी कई सारी कंपनियां हैं, डेल है, एचपी है, एप्पल है, उनका ये कंसर्न है। तो उसको लेकर डब्ल्यू टी ओ के अंदर एक क्लेरिफिकेशन लिया गया कि जब दुनिया ट्रेड को सिंप्लीफाई कर रहे, आप रेगुलेशन करने के बारे में क्यों सोच रहे हैं।
इसके बाद लास्ट अगर हम बात करें इस टाइम पे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ये ऐसा टॉपिक है जो बहुत ज़्यादा डिबेट में है। तो गवर्नमेंट हमारे यहाँ पर भी एक इम्पोर्टेंट मीटिंग हुई, इसको लेकर डिस्कशन हुआ। इसके अलावा गवर्नमेंट जो है क्या चीज़ें ऑब्जर्व कर रही है इस पूरे सिनेरियो को लेकर, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में डीप फेक को कैसे काउंटर करना, ये एक बड़ा सवाल होगा। और गवर्नमेंट जो है दुनिया भर में अलग अलग कंट्रीज़ में किस तरह के रेगुलेशन है, किस तरह के लॉज हैं, रेगुलेटरी फ्रेमवर्क जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को लेकर है उनको एनालिसिस करेगी। और जैसे यूनाइटेड स्टेट का है, यूरोपियन यूनियन का है, इसको लेकर एनालिसिस करने के बाद क्या वो भारत में भी इम्प्लीमेंट हो सकते हैं, सिंगापुर में किस तरह का एक जुडिक्शन है उसको लेकर एक एनालिसिस किया जाएगा, और अलग अलग कंट्रियाँ क्या अटेम्प्ट कर रही है इसको रेगुलेट करने में, उसको लेकर एनालिसिस करने के बाद ये भारत में भी लागू हो सकता है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बहुत इंपॉर्टेंट है, बट वो बहुत सारे रिस्क भी अपने साथ लेकर आता, तो उसको कैसे आप रेगुलेट करेंगे ये बड़ा सवाल है। जब हम बार बार आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में बात कर रहे हैं तो UPSC के अंदर हमने देखा कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी बेस्ड जो सवाल हुए हैं वो काफ़ी हद तक एप्लीकेशन बेस्ड हैं। अगर आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात करेंगे, अलग अलग सेक्टर में एप्लीकेशन है, एस्ट्रोनॉमी से लेकर health care, transport, agriculture, education, e commerce, entertainment, robotics, automotive industry, social media, data security, finance और गेमिंग। ये तो कुछ सेक्टर है, इसके अलावा भी बहुत सारे सेक्टर हो सकते हैं जहां पर आने वाले टाइम में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बहुत सारे एप्लीकेशंस होने वाले हैं। फिलहाल the Hindu newspaper analysis में इतना ही। थैंक यू ऑल, जय हिंद।